Hello friends and welcome back to my channel. तो हम Uttarakhand PCS Uttarakhand triple S C current affair जो है revision कर रहे हैं MCQ फॉर्मेट में एंड इसका आज Lecture 5 है। तो जिन्होंने ये टेस्ट पेपर दिया था उनके लिए जो है ये वीडियो इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि मैं इसमें आपके आंसर बताने वाला हूँ। और जिन्होंने ये टेस्ट नहीं दिया है उनके लिए revision हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो जो है एंड तक देखनी है, क्योंकि इसमें जो मैंने क्वेश्चंस ऑलमोस्ट 30 क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। तो सबसे पहले मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले जितने भी मेरे व्यूअर्स पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ कि ये मैंने एक जो सीरीज चलाई हुई है जिसमें मैं करंट अफेयर जो है रिवाइज करवा रहा हूँ। तो अगर आपने करंट अफेयर revision करने हैं कोई भी अपने Uttarakhand PCS या फिर Uttarakhand triple S C exam के लिए, तो आप जो है हमारी ये जितनी भी videos हैं सारी ये देख सकते हैं और आपका करंट अफेयर थ्रू MCQ questions के फॉर्मेट में आपका revision हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो Lecture 5। तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि आपको कैलकुलेट अपना स्कोर कैसे करना है। आपको हर एक नंबर, हर एक, अ, करेक्ट आंसर पे आपको plus marks, plus one marks देने हैं और for every negative mark, for every incorrect, uh, answer you have to give 0.25 negative, यानी आपको माइनस टू पॉइंट फाइव अपने स्कोर से डिडक्ट कर देने हैं। ठीक है, यही आपका एग्जाम पैटर्न रहता है। एग्जाम पैटर्न के हिसाब से आपको जो है चीज़ें करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है आज की, आज के टेस्ट सीरीज में पहले क्वेश्चन जो पूछा गया था, senior journalist and writer dash has been awarded the Vishwa Hindi Ratna award. आपको इंपॉर्टेंट हो जाता है कि विश्व हिंदी रत्न अवार्ड जो है मिला इनको। And he is on a mission to preserve, promote and make the language of the UNO internationally language of the Hindi language. मतलब इन्होंने, इनको ये हिंदी रत्न अवार्ड मिला है और ये क्या कर रहे हैं, हिंदी लैंग्वेज को, हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट कर रहे हैं और ये हिंदी लैंग्वेज को यूएन के लेवल तक लेके जाना चाहते हैं। तो आपको इनको नाम बताना है कि इनका नाम क्या है, किसको ये जो अवार्ड मिला है। तो option 3 is the correct answer, Diwakar Bhatt ji को ये अवार्ड मिला है और ये जो है हिंदी लैंग्वेज को है प्रमोट कर रहे हैं और इनको ये हिंदी रत्न अवार्ड मिला है। अगेन इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको पता होना चाहिए कि किसको मिला है और कौन सा अवार्ड मिला है। हिंदी रत्न अवार्ड इनको मिला है, दिवाकर भट्ट जी इनका नाम है, हिंदी र-, अ, रत्न अवार्ड। ठीक है, next question, question number 2, one time settlement scheme of Uttarakhand will ensure. आपको बताना है कि वन टाइम सेटलमेंट स्कीम जो है Uttarakhand की है वो किस बारे में है। Entry to pass the map of the building, provide loans to agriculture, ensure settlement of insurance to patients, none of the above. और इसका option 1 is the correct answer. आपको पता होना चाहिए कि जो वन टाइम सेटलमेंट स्कीम है Uttarakhand गवर्नमेंट ने लॉन्च की थी। बेसिकली क्या होता था कि जितने भी, अ, प्रॉपर्टी या फिर जितने भी ऐसे, अ, वो बोलते हैं आपको ना अति, अ, क्या बोलते हैं इसको आप, हम्म, जितने भी अनऑर्गेनाइज्ड, अनऑर्गेनाइज या फिर इलीगल कंस्ट्रक्शन जितना भी होता है, इलीगल कंस्ट्रक्शन आपको बोलेंगे इसका, इलीगल कंस्ट्रक्शन जितना भी बना हुआ है वो उसको जो है हटाने के लिए, उसको हटाने के लिए जितना भी सरकारी ज़मीनों पर जिन्होंने जो है कब्जा लिया हुआ है, ठीक है, उसको हटाने के लिए उन्होंने ये वन टाइम सेटलमेंट स्कीम चलाई थी, सो that आपका प्रॉपर मैप बन सके, ठीक है, और प्रॉपर मैप बन सके और वहाँ पे जो है Uttarakhand सरकार जो भी अपने सरकारी जो है अपना बिल्डिंग्स बनाना चाहती है वो वो बना पाए। इसलिए easy to pass the map of the building, one time settlement scheme आपको बताना होना चाहिए कि जो है ये अपना प्रॉपर्टी को सही लीगली जो है अपना करने के लिए ये स्कीम बनाई गई थी, ठीक है। तो इजी टू पास map इसका सही आंसर है। Question number three, alive before Holika Dahan and later dash tribe celebrates Muri Holi. तो इसमें बेसिकली आपको बताना क्या है कि होलिका दहन से पहले जिंदा और बाद में डैश समाज बनाता है मरी होली। आपको बताना है कि कौन सा ऐसा समाज है, कौन सी ऐसी ट्राइब है इसमें जो जिंदा होली और मरी होली बनाता है, ठीक है। बेसिकली ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो थारू, भोटिया, भूरी, गोंड, तो आपको पता होना चाहिए कि थारू गोंड, थारू जो ट्राइब है वो Uttarakhand की एक ट्राइब है, ठीक है। तो ये जो है होली, मरी होली, जिंदा होली, यानी होली, होली से पहले ये होली बनाते हैं और होली के बाद जो है मरी होली बनाते हैं, ठीक है। होली बनाने के बाद ये होली, मरी होली जो है बनाते हैं। तो इसमें बेसिकली क्या है, ये ये ट्राइब जो है आपको बता देता हूँ, इंडिया नेपाल बॉर्डर पे जो है ये ट्राइब पाई जाती है। यहाँ पे इन, ये लोग सेटल सेटल्ड है यहाँ पे, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको मैं एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि ये एक पर्टिकुलर सेक्ट है जो बुद्धिज्म का, जो ये फॉलो करते हैं, और उस सेक्ट का नाम है थेरावाडा बुद्धिज्म, थेरावाडा बुद्धिज्म। तो ये भी क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि कौन सा सेक्ट जो है वो फॉलो करते हैं, या फिर थेरावाडा बुद्धिज्म Uttarakhand की कौन सी ट्राइब फॉलो करती है। तो थारू ट्राइब है, थारू ट्राइब जो है आपको फॉलो करती है थेरावाडा बुद्धिज्म, और ये कहाँ पाई जाती है, इंडिया और नेपाल के बॉर्डर पे जो है इन लोगों का सेटलमेंट है, ठीक है। तो आपको बताना है कि आपको पता होना चाहिए थारू ट्राइब Uttarakhand की ट्राइब है, और ये होली जो है मरी होली, जिंदा होली ये बनाते हैं। Question number four, dash the historic Shri Jhanda ji Mela, Jhanda ji Mela will begin on Panchami teeth of April 2021। आपको बेसिकली बताना है कि झंडा मेला जो है वो कहाँ मनाया जाता है। अक्सर आपने देखा गया कि जो Uttarakhand के मेले हैं, जो Uttarakhand के मेले हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसलिए जितना मेला आप कर सको Uttarakhand के, जितने भी मेला होते हैं Uttarakhand के, जितने आप कर सको उतना अच्छा होता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो झंडा मेला आपको बताना है कि कहाँ पे होता है। Option T, option two Dehradun is the right answer. Dehradun में झंडा मेला बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 5 आपका है, operational guidelines will be made for the availability of dash in Uttarakhand. आपको बताना है कि किस चीज के लिए ऑपरेशन गाइडलाइंस जो है बनाई जा रही है ताकि उसकी अवेलेबिलिटी, ठीक है, रहे। पीपल, पिरुल, सल, बनियान, बैनियन। तो ऑप्शन 2 पिरुल इसका सही उत्तर है।
अगर आपने मेरा Uttarakhand current affair crash course आपने किया था तो मैंने वहाँ पे बताया था कि पिरुल कितना इंपॉर्टेंट जो है Uttarakhand में होने वाला है, क्योंकि पिरुल से जो है अब जो है पिरुल से जो है बिजली वो इलेक्ट्रिसिटी जो है जनरेट करने का प्रोग्राम Uttarakhand गवर्नमेंट ने रखा है। तो पिरुल आपको पता है कि पहाड़ों में जो है पिरुल काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है और पिरुल एक ऐसा रिसोर्स है जो बहुत जल्दी जल जाता है और फॉरेस्ट फायर में बहुत बड़ा योगदान देता है इसका। तो इसको Uttarakhand गवर्नमेंट एक अच्छे वे में, अच्छे दिशा में जो है यूज़ करना चाहती है ताकि जो है इससे कोई ह्यूमन काइंड को बेनिफिट हो सके। ठीक है, तो पिरुल से जो है इलेक्ट्रिसिटी बनेगी, बहुत जो है ये आसानी से जल जाता है, तो इसलिए इसको इलेक्ट्रिसिटी बनाने में काम आएगा। ठीक है, तो ये मैंने Crash Course में भी जो है कवर किया था। अगर आपने Crash Course मेरा नहीं देखा है Uttarakhand Current Affairs का, तो वहाँ पे मैंने जो है कवर किया था। वहाँ पे मैं आपको पहले बता देना चाहूँ कि Uttarakhand FRO का जो एग्जाम हुआ था, मेरे उस Crash Course में से एटलीस्ट फोर से चार से पाँच क्वेश्चन जो है करंट अफेयर के वहाँ से डायरेक्टली पूछे गए थे। तो आपने वो करंट अफेयर का Crash Course लेना है ताकि आपका Uttarakhand Current Affairs जो है अच्छे से कवर हो जाए। ठीक है, और उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा सो that आपको आसानी हो मिलने में। So second question, question number six है। Question number six is approval of formation of cell to prevent dash in Uttarakhand, acceptance of four post for this cell. आपको बताना है कि Uttarakhand की Uttarakhand में डैश की रोकथाम को प्रकोष्ठ में गठन को मंजूरी चार पदों की स्वीकृति की गई है कि किस चीज़ को रोकने के लिए चार आदमियों की कमेटी बनाई गई है। बेसिकली ये क्वेश्चन ये बोल रहा है। ठीक है, तो आपको बताना है, तो इसका ऑप्शन टू माइग्रेशन इसका सही उत्तर है। माइग्रेशन को रोकने के लिए चार आदमियों की कमेटी बनाई गई है। ठीक है, आपको पता है कि Uttarakhand में कितनी ज़्यादा माइग्रेशन होती है, तो आपको पता है कोविड के बाद जब कोविड जो है आया आया था तो Uttarakhand में कितनी मात्रा में जो है आपकी माइग्रेशन हुई थी। तो उस चीज़ के लिए रोकने के लिए एक चार मेंबर कमेटी बनाई जाएगी सो that आपकी माइग्रेशन पर देखा जा सके कि Uttarakhand में लोग माइग्रेट करते क्यों हैं। तो आइए क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। The Directorate of Industries has announced the names of the winners of this year's Startup Grand Finale, and this time dash newcomer entrepreneurs have been chosen as winners. आपको बताना है कि जो स्टार्टअप ग्रैंड फिनाले हुआ था उसमें जो है कितने स्टार्टअप्स को जो है विजेता घोषित किया गया है, आपको ये बताना है। तो बेसिकली इस बार जो है बारह स्टार्टअप्स को जो है विजेता घोषित किया गया है, तो आपको ये नंबर इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ कि जितने भी फैक्चुअल, जो हाईली फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होती है वो बेसिकली आपकी सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं उसके Uttarakhand triple S C जितने भी एग्जाम्स कराता है वहाँ पे जो है ये पूछी जाएगी। Uttarakhand PCS के लिए जो अगर आप देखा जाए तो Uttarakhand PCS के लिए इतनी ज़्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन जो है पूछे नहीं जाते आमतौर पर देखा जाए तो, बट you never know, इसलिए जो है चीज़ें कवर कर लेनी अच्छी रहती है। क्वेश्चन नंबर एट की बात की जाए तो which of the following personality of Uttarakhand attained first position in startup grand finale. तो आपको मैंने पिछले स्लाइड में बताया कि बारह स्टार्टअप्स को जो है ये अवार्ड दिया गया है फर्स्ट नंबर का। तो आपको बताना है कि इसमें से एक <coughs> स्टार्टअप जो है जिसको फर्स्ट पोजीशन मिली है, आपको उनका नाम बताना है। तो वन टू थ्री फोर, इसका आंसर है ऑप्शन वन, ममता जोशी का जो है अवार्ड मिला है, फर्स्ट पोजीशन वो स्टार्टअप ग्रैंड फिनाले में लाई है। बेसिकली ये टेक्सटाइल टेक्सटाइल इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट करती है। टेक्सटाइल में जो है इनका काम है, तो जो है टेक्सटाइल क्षेत्र में जो है इन्होंने अपना स्टार्टअप में जो है ये अवार्ड जीता है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात की जाए तो Doon dash associated with archery selected to train at the prestigious Sports Authority of India. आपको बताना है कि दून के किस शख्सियत को तीरंदाजी से जुड़े हैं जो जिनको प्रतिष्ठित खेल खेल प्राधिकरण में प्रशिक्षण के लिए चुना गया है। ऑप्शन टू सुधांशु बिष्ट इनका आंसर है। सुधांशु बिष्ट को जो है आर्चरी से एसोसिएट करते हैं और इनको जो है साई जो बोलते हैं short form Sports Authority of India, वहाँ पे जो इनको ट्रेनिंग मिलेगी सो that ये नेशनल लेवल पे इंडिया को रिप्रेजेंट कर सके। ठीक है। The, the 41st NTPC Junior National Archery Championship was the first time hosted in, सबसे पहले आपको बताना है कि पहली बार कहाँ पे होस्ट हुई थी, तो इसका ऑप्शन सी Uttarakhand है। Uttarakhand में देहरादून में जो है होस्ट हुई थी। ये मैंने अपने पिछले लेक्चर में भी कवर किया था, तो ये आपको वहाँ से पता होना चाहिए अगर आपने पिछला लेक्चर लिया था। देहरादून में जो है कवर हुई थी। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है, dash has been conferred the FICCI smart policing FICCI smart policing award 2020 for the emergency response mechanism designed to to help and coordinate the common people during the corona period. आपको बताना है कि ऐसी कौन सी शख्सियत है जिसको फिक्की स्मार्ट पुलिसिंग अवार्ड से सम्मानित किया गया है, जिन्होंने कोरोना के टाइम पे काफ़ी लोगों की बढ़ बढ़ चढ़कर मदद की थी। तो इसका आंसर लोकजीत सिंह है। लोकजीत सिंह जो है उनको जो है ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है, जिन्होंने कोरोना के टाइम पे जो है लोगों की काफ़ी जो है हेल्प की थी। ठीक है, तो ये फिक्की स्मार्ट पुलिसिंग अवार्ड किसको मिला है? लोकजीत सिंह को अवार्ड ये मिला है। Next question, which city will be propose to make orange city? ये जो है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है किसी भी एग्जाम में सीधा। ऑरेंज सिटी इन Uttarakhand किसको बनाया जाएगा? तो इसका आंसर ऋषिकेश है। ऋषिकेश को जो है ऑरेंज सिटी के नाम से जाना जाएगा एंड ऑरेंज सिटी इसलिए बन, बनाया जाएगा because of the obvious reason. Orange colour किसी चीज़ को डिनोट करता है तो वो जो है इसको बनाया जाएगा। बाकी आप लोग समझदार हैं क्यों बनाया जा रहा है, आपको पता होना चाहिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। एक which of the following organisation conduct Swachh Survekshan? Swachh Survekshan जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो ये आपको बताना है कौन इसको ऑर्गेनाइज कराता है या फिर कौन इसको कंडक्ट कराता है। Very simple question, Ministry of Housing and Urban Affairs जो है इसको कंडक्ट कराती है। ये चीज़ आपको याद रखनी है, कहीं भी पूछ सकते हैं वो। International tennis tournament to be conducted in, आपको बताना है इंटरनेशनल टेनिस टूर्नामेंट कहाँ पे खेला जाएगा। ऑप्शन वन देहरादून में खेला जाएगा। ठीक है। Which of the following city of Uttarakhand top in Swachh Survekshan 2020? Swachh Survekshan twenty twenty जो आपको मैंने बताया कि Ministry of Housing Urban Affairs कराती है, ये इसमें Uttarakhand का कौन सा शहर जो है सबसे टॉप पे रहा? ऑब्वियसली Uttarakhand जो है सबसे टॉप पे रहा है, सॉरी देहरादून जो है सबसे टॉप पे रहा है, तो देहरादून नंबर वन पे रहा था Uttarakhand की सिटी में से, Uttarakhand स्टेट में से, और सेकंड नंबर जो है रामनगर को मिला था। ठीक है, तो देहरादून जो है स्टेट में से, हमारे Uttarakhand स्टेट में से नंबर वन स्थान इसने हासिल किया था स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अवार्ड जो मिला गया था। उसके बाद dash zila panchayat has been selected for the award in the category of zila panchayat under the Pandit Deendayal Upadhyay Panchayat empowerment award. आपको बताना है कि पंचायत दीन, अ, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पंचायत एम्पावरमेंट अवार्ड कौन सी जिला पंचायत को मिला है Uttarakhand की। तो बेसिकली इसका आंसर पिथौरागढ़ है। पिथौरागढ़ की जो जिला पंचायत है उसको ये अवार्ड मिला है और उनके लिए जो है ये जिला पंचायत की प्रेसिडेंट है, इनका नाम भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इनका नाम है दीपिका, दीपिका बोरा, ठीक है, दीपिका बोरा जो है इनका नाम है। और ये इन्होंने ए, इनके इनके, अ, चेयरमैनशिप में जो है ये अवार्ड इनको मिला है पिथौरागढ़ को, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। फिर on August 15 next year 75 years of independence are being completed and to make this occasion memorable the dash of independence is starting in the country. आपको बताना है कि अगले साल जो है, जैसे आपको पता है 75 इयर्स हमारे इंडिपेंडेंस को हो जाएँगे 2022 में, तो उसको लिए, उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है एक, एक महोत्सव बना रही है। तो आपको बताना है कि वो महोत्सव कौन सा है। बहुत फेमस हो चुका है ये, तो अमृत महोत्सव जो है बनाया जाएगा सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे पे, ठीक है। और इसको मैं बताना चाहूँगा, ये आपको, ये तो सबको पता है कि अमृत महोत्सव बनाया जाएगा और ये भी पता है कि 75 साल हमारे आज़ादी को हो रहे हैं इसलिए बनाया जा रहा है, तो लेकिन ये काफ़ी कम लोगों को पता होगा कि ये स्टार्ट कौन सी डेट से हुआ था। एक पर्टिकुलर डेट है जिस डेट से जो है स्टार्ट हुआ था, तो मैं आपको वो डेट बता देता हूँ। ये डेट है जिस दिन दांडी मार्च शुरू हुआ था। दांडी मार्च, दांडी मार्च जिस दिन शुरू हुआ था 1930 में ये हुआ, स्टार्ट हुआ था, आपको पता है। और इसकी दांडी मार्च, तो दांडी मार्च जो है आप लोगों को पता होना चाहिए ट्वेल्थ ऑफ मार्च को जो है स्टार्ट हुआ था और ट्वेल्थ ऑफ मार्च 1930 को स्टार्ट हुआ था। तो twelfth of March 2021, 2021, twelfth of March 2021 ही वो डेट है जिस डेट से आज़ादी का महोत्सव जो है स्टार्ट हुआ था, ठीक है। ये डेट इंपॉर्टेंट है, ये डेट जो है पूछ सकते हैं कि कौन सी डेट से स्टार्ट हुआ था। और आपको बता दूं मैं, ना-, ये हम दांडी मार्च का नाइन्टी फर्स्ट एनिवर्सरी बना इस, इस साल हमने बनाई थी, तो जो है ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Next question, the Pandit Deendayal Upadhyay Panchayat empowerment awards announced by the dash for outstanding work in three tier panchayat. आपको बताना है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय पंचायत एम्पावरमेंट अवार्ड जो है वो कौन सी मिनिस्ट्री जो है अनाउंस करती है। बहुत सिंपल है, पंचायत की बात हो रही है तो ऑब्वियसली मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज करेगी, तो जो है मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज इसको अनाउंस करती है। Next, as per the Reserve Bank of India, India's position is in terms of forex reserve में आपको बतानी है कि इंडिया की पोजीशन, अब इंडिया की पोजीशन क्या हो गई है, ठीक है। हमने देखा था कि इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व जो है बहुत आगे, बहुत बढ़ चुके थे कोरोना के टाइम पे, ठीक है। फॉरेक्स रिजर्व क्या होता है, अ, इनमें कौन कौन सी चीज़ें एसेट जो है इंक्लूड होती है, अगर आपको नहीं पता है so you can comment me, मैं इसके लिए अलग से एक वीडियो बना दूंगा जिसमें आपको बता दूंगा कि फॉरेक्स रिजर्व के क्या यूजेस होते हैं, इसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स या फिर क्या क्या चीज़ इंक्लूड होती है, ये सब मैं आपको क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा। बेसिकली अभी हमें क्वेश्चन में बताना है कि कौन सी जो है इंडिया की पोजीशन रही है, तो इंडिया की पोजीशन फोर्थ थी, इसने रशिया को पीछे हटाया था। और इससे ऊपर आपको बता दूं सबसे टॉप फॉरेस्ट रिजर्व जिस, जिस कंट्री के पास है, सबसे पहले चाइना के पास है, उसके बाद सेकंड नंबर पे जापान के पास है, थर्ड नंबर पे स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड, और चौथे नंबर पर इंडिया हो गई है। और इंडिया ने किसको पीछे छोड़ा है? रशिया को। I don't think ये question exam point of view से इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये क्वेश्चन नहीं आएगा। रीजन क्योंकि ये फिगर जो है रेगुलरली चेंज होता रहता है, रेगुलरली चेंज होता रहता है। तो ऐसी चीज जो रेगुलर टाइम पे चेंज होती रहे, वैसे जो है ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं आते। But to give you an idea कि इंडिया कहाँ स्टैंड करता है और कौन-कौन से टॉप नेशंस है जहाँ पे एफ, एफ, सॉरी है फॉरेक्स रिजर्व जहाँ पे इंडियन कंट्री के पास है, ये मैंने इसलिए क्वेश्चन कवर कर दिया। Next question, country's first hyper converge infrastructure state data centre with 100% software based hyper converge infrastructure technology open. आपको बताना है कि ये टेक्नोलॉजी जो है ये कहाँ पे ओपन हुई है। तो बेसिकली आपको मैं टेक्नोलॉजी के बारे में बता देता हूँ। बेसिकली क्या होगा, ये पूरा का पूरा जो है, अ, एक सेटअप है जहाँ पे इवेंट्स जो हैं आपके अलग-अलग इवेंट जो है, ऑनलाइन इवेंट जो है एक साथ हुआ, हो जाया करेंगे सॉफ्टवेयर की मदद से, ठीक है, सॉफ्टवेयर की मदद से, और ये कनेक्टेड रहेंगे एक दूसरे से, ठीक है। तो बेसिकली ऐसी जो है ये, अ, टेक्नोलॉजी Uttarakhand में सबसे पहली बार यूज़ होने वाली है। First hyper converge infrastructure state data centre जो है ये बनेगा, डेटा जो है एक दूसरे का साथ शेयर किया जाएगा, ठीक है। तो ये टेक्नोलॉजी Uttarakhand में बनने वाली है। जन औषधि सेवा भी रोजगार भी was the theme of the dash celebrated from March first to March seventh two thousand twenty one to create more awareness about Jan Aushadhi. तो आपको बताना है कि जन औषधि जो है ये, ये थीम थी सेवा भी रोजगार भी, ये किस चीज़ की, कौन सी हमने ये बनाया था ओकेजन जिसकी ये थीम थी। इसका आंसर ऑब्वियसली जन औषधि वीक है। जन औषधि वीक हमने बनाया था 1 मार्च से सेवेंथ मार्च तक, ठीक है। और सेवेंथ मार्च ही औष-, ये इसको हम जन औषधि डे बनाते हैं, ठीक है। तो ये जो है आपको बता, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, नेशनल वैक्सीनेशन डे जो है also known as national immunization day, वो कौन से साल कौन से डे को बनाया जाता है? ऑप्शन वन सिक्सटीन मार्च को बनाया जाता है। तो इसके पीछे भी एक रीज़न है सिक्सटीन मार्च, सिक्सटीन मार्च को क्यों बनाया जाता है, because इस दिन हमें पोलियो की जो वैक्सीन है, ये पोलियो की वैक्सीन हमें इंडिया को जो है मिली थी, तो इसलिए सिक्सटीन मार्च को जो है नेशनल वैक्सीनेशन डे बनाया जाता है। नेशनल वैक्सीनेशन डे जो है वैक्सीनेशन डे बनाया जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि नेशनल वैक्सीनेशन डे कब बनाया जाता है इंडिया में। Next question, dash what was the theme of the world consumer rights day जो 15 मार्च को बनाया जाता है। सबसे पहली इंफॉर्मेशन फिफ्टींथ ऑफ मार्च को, फिफ्टींथ ऑफ मार्च को आपका वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे जो है बनाया जाता है। और इसकी थीम क्या थी आपको बताना है। Option 1 tackling plastic pollution जो है इसकी थीम थी, ये आपको ध्यान रखना है। Who has been appointed as the managing director of ADB, Asian Development Bank जो है इसका जो है मैनेजिंग डायरेक्टर किसको बनाया गया है आपको ये बताना है, ठीक है। तो जो है इसका option, option 3 Woo Chang Yum, Woo Chang Yum, Woo Chong Yum जो है इनको जो है मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया है। ऑब्वियसली बहुत वियर्ड सा नेम है हमारी इंडियन स्लैंग के लिए, सो आपको जो है ये नाम प्रोनाउंस करने में थोड़ी सी डिफिकल्ट हो सकती है, but exam point of view से याद रखना है। वू चोंग युम जो है ये मैनेजिंग डायरेक्टर बन चुके हैं एडीबी के।
Dehradun secure dash rank in the ease of living index 2022। Ease of living index जो है ministry of housing affairs, ministry of housing affairs, ठीक है, जो सर, स्वच्छ सर्वेक्षण लीग जो है जो चलाती है वही इसको कंडक्ट कराती है, ministry of housing affairs ease of living index. आपको बताना है कि देहरादून की पोजीशन क्या रही थी। देहरादून की पोजीशन ट्वेंटी नाइन्थ रही थी, ट्वेंटी नाइन्थ जो है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में देहरादून की पोजीशन रही थी। आपको एग्जाम में स्टेट वाइज पूछ सकते हैं, ये पोजीशन 2020 की थी, ठीक है। India's largest floating solar power plant of 100 megawatt capacity being constructed in, आपको बताना है कि जो कहाँ पे कंस्ट्रक्ट हो रहा है। ऑब्वियसली बहुत फेमस न्यूज़ रही है, तेलंगाना में हो रहा है और ये इस बार FRO एग्जाम में भी कवर हुआ है, ठीक है। और उन्होंने क्या किया Uttarakhand पीसीएस ने, I am very disappointed from Uttarakhand public service commission because उन्होंने क्या किया, ये क्वेश्चन पूछा एंड मजे की बात है उन्होंने ऑप्शन में तेलंगाना कहीं दिया ही नहीं, तेलंगाना कहीं दिया ही नहीं, उन्होंने आंध्र प्रदेश यूज़ किया हुआ है। इस क्वेश्चन पे बवाल तो होना बनता है, बट I don't know बवाल होगा या नहीं होगा। आंध्र प्रदेश उन्होंने दिया है, आंध्र प्रदेश बच्चों को मार्क जिन्होंने किया है वो शायद उनको आंसर सही मिल जाए। In the dash in the municipal performance category Dehradun secure dash rank. आपको बताना कि देहरादून को कौन सी रैंक मिलेगी है म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस कैटेगरी में। तो फोर्टी सेवन्थ रैंक देहरादून को मिली है, फोर्टी सेवन्थ रैंक। और आपको बताया मैंने कि ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में जो है देहरादून को twenty seventh rank, twenty ninth rank जो उन देहरादून को मिली है, ठीक है, देहरादून को, और फोर्टी सेवन्थ मिली है म्यूनिसिपल में। तो ये दोनों चीज़ जो है फिर मिक्स नहीं करनी है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। ये ईज ऑफ लिविंग है, ease of living, ease of living मेरे ख्याल से थी ना, हाँ ईज ऑफ लिविंग थी, ईज ऑफ लिविंग थी, और ये अपना म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस में। नेक्स्ट, Uttarakhand राज्य में का सबसे बड़ा एपन, सबसे बड़ा एपन एम्पोरियम कहाँ बनाया जाएगा? आपको पता होना चाहिए कि एपन जो है, मुझे नहीं पता मैं इसको प्रोनाउंस सही कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ, and if I am not then I am really sorry. एपन शायद उसको बोलते हैं, एक तरह की ये रंगोली है, आपको एक इमेज देख, इमेज आप देख सकते हो, एक तरह की रंगोली है Uttarakhand में, और ये जो है इसके ये काफ़ी फेमस चीज़ है Uttarakhand की, ठीक है। आपको बताना है कि इंडिया जो Uttarakhand इसको Uttarakhand गवर्नमेंट इसको प्रमोट कर रही है, आपको बताना है कि इसका एम्पोरियम जो है कहाँ पे बन रहा है जो कि लार्जेस्ट होगा। तो इसका आंसर देहरादून है, देहरादून में ये बनेगा। और आपको मैं बता दूं कि ये FRO का जो एग्जाम हुआ था 2016 में, तो वहाँ पे भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। इसी से, इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछा गया था कि इसको क्या बोलते हैं, एपन जो है कहाँ की, या फिर ऐसे कुछ क्वेश्चन था, एग्जैक्टली मैं नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन जो है ये क्वेश्चन कवर हुआ था। Uttarakhand के डैश ग्राम पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव सम्मान से पुरस्कृत किया जाएगा। आपको बताना है कि कौन सी ग्राम पंचायत को ये अवार्ड मिलने वाला है। तो ऑप्शन वन दियादी जो है ग्राम पंचायत उत्तरकाशी में है ये, उसको जो है ये अवार्ड मिलेगा। तो आपको याद होना चाहिए कि यह उत्तरकाशी की दियादी को नानाजी देशमुख नेशनल गौरव सम्मान से नवाजा जाएगा। तो आज के तीस क्वेश्चन ये जो है खत्म हो गए हैं, ठीक है। तो आई होप आपका स्कोर अच्छा रहा हो, और आप अगर आप टेस्ट नहीं दे रहे हैं तो आपको टेस्ट देने चाहिए। कोई बात नहीं अगर आपको क्वेश्चंस आते नहीं हैं तो इट्स गुड कि आप जो है लर्न कर लोगे इसी बहाने जो है, ठीक है। आपके revision हो रहा है, आपका लर्निंग से पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक काम चल रहा है आपका Uttarakhand Current Affairs को कवर करने के लिए, ठीक है। तो टू नो स्कोर मैंने आपको बता दिया कि <clears throat> मैं जो है revision करवा रहा हूँ और सारे लेक्चर्स जो है मैं एक एक दिन में जो है हर एक दिन जो है अपलोड करता हूँ, ठीक है। सुबह नौ बजे अपलोड कर देता हूँ मैं इस चीज़ को, ठीक है। So thank you for watching. And अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आपको लगता है कि मेरा कंटेंट आपके लिए एग्जाम प्रिपरेशन में यूज़फुल है, आपके किसी भी तरीके से आपको मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है फिर यूज़फुल हो रहा है, then you can consider subscribing my channel, ठीक है। And see you in the next video. Thank you for watching. Stay tuned for the upcoming lectures. Take care, study well, and goodbye.